महराज बाणी पढ़न वेले तां सोख मिल दाय तां इत पेडां पह रही आने महराज कहने लगे फिर एक गल जाद रखनी संगत जी गुरबाणी साथे अंग है अशी गुरबाणी नो अपने अंग मन देयां जिदों कोई एस दे उचारन नो एस दे अर्थ गल्थ करेगा तां ओ जिमें किशे दी बाम रोड दिती जावे दे उन्हों किन्ही तकलीप होवेगी ग्रीवनवाद सचे पात्षा जेश विले अनांदपुर साहब दी तरती ते सीगे सचखंड श्री अनांदपुर साहब विखे ग्रीवनवाद दी भराज मान सान ताय ओ समें दा एक समा सी आज सिखां चे कोई काटां जरूर आई याने सिख नेमनों में कटा रहे ने ते प्रेमनों में ओ समें सिखां दे नेम च बहुत भरकत सी पांज बाणियां दे पाठ दे नाल नाल पांज गरंथी दा नितनेम कीता जानदा सी आज भी वधियाल्यादे वेच वधियार्थियानों पांज गरंती दा नितनेम करवाया जानदा है पांज गरंती दा अर्थ हुंदा है जीदे वेच कुछ होर वशेश बानियां गुरु गरंसहव जीदियां दर्जनें जिमें दकनीयों अंकार सिदगोस्ट भावन अखरी, आसादी वार्थ सुख्णी सहव इत्याज़क तो ऊसारीयां बानिया दा नेम जड़ासी सिख्ध करया कर दे पांज बानियां दा पाठ कर लेया ओस्तों परंत दखनियों अंकार सिद गोस्ट बावनकरी आसा दी वारकीरतन रूप जा पढ़के थे सुखुनी सहीव ये जरूर नेम्स कर देशां। तो एसे तरह एक देन अमर्तवेले महारास चे पादशा अपने सिंग असना दे विराजमान वहगरू दी वाद दे विच जुडे सानेक सिंग दखनियों अंकार दा पाठ कर रहा सी। जिदों पावन बाणी दी शबद दी दियां पंक्तियां पढ़ देयां पढ़ देयां दखनियों कार नूं तान तर नी तर आप जो नी तोल बोल सच पूरा करते की मेत करता जाने कह जाने गुरसूरा। एथे पाठ पहुंचा तां ओ सिंग भार बार इस पंक्तियनू पढ़न लगा पर इस पंक्तियनू दुबारा दुबारा रपीट करनते भी शुद नी पढ़ पाया। जिदू अशुद बानी पढ़ रहा सी तां कलगी तर सचे पात्षा माराज ने उसनू एक सिंग दे दौरासनियां पेज के समझाओन वाप्त क्या। सिंग नू वाज मार के क्या के नू समझाओ रोक को। परन्तु वो जड़ा सिंग सी वो गर्म सुबादा सी। वो गर्म होन करके उने जाके सिंग नू कैन दी प्रेम ना समझाओन दी बजाए। तक्के मारे थे पेड़ बगएरा मार देती। सिंग बहुत ज्यादा गुशेच आया पर वो समया मर्तविला उनकर की अग्वों कोई जवाब नहीं देता। जे में होन गरीवन वाज दी हजूरी चम मर्तविले दिवान ता सज्जे ने एस समय गुरू गर्म सह्भ मार आज यमें बिराजमान हन सिंगाशना ते इमें कल गीतर जी बिराजमान से। तो सद्गुरु जी दी बिराजमान यमें कथा भी आप ही करया कर दे सान। जे में होन गुरू गरीवन वाज तान। गुरू गर्म सहभ जी बक्षिश कर रहे ने शाबत दी रसना बदल लें देने पर जोता हो ही है। तो यह में गरीवन वाज जी परताख रूप दे विच आप ही कथा करया कर दे। सारी समापती होई उस शेंग जिनू चपेड मारी सी शेंग ने उठके खलो गया हजूरी जी। कहन लगा माराज जी बानी पढ़ देयां शिक्खानू ए हाल होवेगा चपेडां बज्जन गियां दो चलने पैन गे। साथ ग्रू सचे पात्षाय फिर सख के थे मिलेगा। सचे पात्षाह दोख ताँ, स्वीरेक भी हो एच ति मानसक भी होया है मेरा मानन날 भी बहुत दुखिया है। माराज बाणी पढ़न वेले तां सोख मिल दाय तां एक चपेड़ा पह रही आने पर मातमानों याद कर देया तां सोख दी जड़ी परवाशा दसी जान दी है के वह गुरूदा नाम जब पढ़न तों सोख मिल दाय तां साथ संगत जी जो ऐसे बचना उसे खने की ते माराज कर लगे किनी तकलीफ है कि दास नहीं सागता माराज कर लगे पर एक गल जाद र tentang जी गुरुबाणी साथे आंग है साथ गुरू सच अच पाथशा जी दा लिखिया हुएा गुरू ग्राम सहीव जीदा एक कखर साथा आंग है अशी गुर्बानी नू अपने अंग मन दें जिदों कोई एस दे उचारन नू एस दे अर्थ नू गल्द करेगा ता ओ जिमे किसे दी बाम रोड दिती जावे ते उनू किनी तकलीफ होवेगी साड़े एन अखरान नू जिदों कोई त्रोड मरोड़े गा ता साड़े सरीर नू ते माननों मी दोख होंदा है क्योंके साथ संगर जी का पाम गरीव नू आ सचे पाथची जिदा बचन पढ़ देयां आत्मा गरंथ चते सरीर पंथ चते कलगीतर सचे पाथचा ने अपनी जो तो दसम गुरू गोबिन सिंग सचे पाथचा दसमे पाथचा जी ने सिरी गुरू गुरंथ सहब च्टिकाई होई है तो साथ संगर जी जी तो असी गुरू की बाणी नू शुद नी पढ़ांगे तोड मरोड के अर्था नू करन दा जतन करांगे तहां गरीव न वाज दे हिर्दे नू दुख भी होंदा है तो ओसमे माराज कहन लगे पाई तो अनू बहुत दुख होया तुसी साथी बाणी साथे आंग मरोडे ने तुसी एसनू गल्त पढ़े आए कहन लगा माराज जे मैं गल्त पढ़ी है बाणी ते आप जी शुद बिनो दस्व के में पढ़ी जावेगी दस्व माराज असी एसनू शुद के में करिए तो ओसमे फिर कलगी तरदियाने बतन की तासी कैन लगे पाई जो जांग जोद तो असी पहले होंगे ओसमे फिर असी एस जड़े आ गुर्बानी नो शुद पढ़न दा ते अर्थ करन दी सारी जड़ी है ओविदी परनाडी समझा दियांगे ओसमा चालदा अनादपुर साहिब तो चलगी तर सचे पाध्षा जड़ों अनादपुर साहिब नो किला अनादगड नो शाड़दे होए सरसा नदी तों कच्ची गड़ी चमकार मुकसर सहब तों तक्षिरी दामदमा सहब पहुंच के कमरकसा जांगदा खोड़ देने ओसे सचे पाध्षा ने जंगा दा कमरकसा खोड़ के ते राम कीता सी दामदमा सहब ताई तक्षिरी दामदमा सहब दा नाम है तो शाज संगज जी ओथे फिर सिखाने बेंती कीती कें दे गरीवनवाद जी ओ आप जी ने बचन कीता सी पी जिदों कमर कसा खोला आगे जांग जो तो भेले होमागे ओ समय चीज जड़ी गुर्बानी नू शुद पढ़न दा अर्था नू करन दा आप जी ने बचन कीता सी जी ते माराज होन समा आगे आप जी करपा करो फिर ओथे साथ गरू सिरी गरू गोबिन सिंग माराज जी ने सिंगा दे बचन नू सुनके आपने विर्द नू पशानके ए होकम कीता सी के असी होन गरू गरांज सहब जी दा सरूप बीड लिखवामा गे नमियां बीडां श कराउन वास्ते फ्रमता हुई माराज ने कोज सिंग करतार पूर सहब तो बीड मगाउन वास्ते पेजे पर करतार पूर्त बैठे होए तीर मलियां ने जवाब दे दिता थे एक अलकई के जे गुरू आप सचा है गुरू गोबिन सिंग गुरू है तो फिर आप कंठो बाण ने उचार लवे ता सचे पाध्षा ने फिर ओथे साथ संग जी पाई मनी संग जीनू लखारी ते सहाएक बाबादीब संग जीनू लखारी लाकि समेत होर श्याडी संग कुल अच्तारी संगानू एक सोने अस्थांग ते तंबू नमा जगा बनांके जीदे विच गुरू गुरुबाणी द्या शोद्ध उचारण ते शोद्ध गुरुबाणी दे अर्थानू घृु ग्रीव नवाज जीने रम कीता से जीदे विच पाई मनी संग जी लिख दे तांतन बाबा दीव संग जी महापुर्ख ओ कलमा कड़के ते आलक सारी पत्यानू जिडे पत्रे अनू बाच दे टांक दे नालते पत्रा त्यार श्याई त्यार करके दिन दे ओ सारी दी सारी मान मर्यादा उथे गृव नवाज जीने अठताली सिंगानू एक रिया किती सी और जेडी जस्तरां गुरु गुरुबाण साहिब जी दा सुरूप करतार पुर साहिब दे विच आज भी ओ गुरु अर्जन दे माराजियां बाली बीड जड़ी पहली बार पाई गुरुदास जी ने लिखी सी ओदे नाल दाई सारा कुझ माराज चे पाच्छा ने लागमात्रा समेतों में उचारना शुरू कीता और अटारी सिंगानों गुरुबानी दा शुद उचारन ते अर्थ पड़ा आके दो संप्रदावा चलाईयां एक दे मुखी तांतान शहीद पाई मनी सिंग जी नो था पया गया जी दे तो बाच पाई मनी सिंग जी अमरे सर साहिब साच्छाट शेरी हरमंदर साहिब दे मुख गरंती बज़ों में नियुगत कीते ते ए थे पाई मनी सिंग जी ने संप्रदाव टकसाल जिनू अमरे सरी टकसाल क्या जन्दाए ओदे नार पावन बानी दा परचार परसा ते शोद उचारन संकता दे विच परसारत कीता ते दूजी टकसाल जहां कहल ये दूजा जथा तानतन बाबादीब सिंग जी शहीद महापुर्ख उनानो ताकसिरी दामदमा साहिव दे विच रह के परचार परसार करन दा हुकम जिता तो साथ संग जी एमें फिर दामदमी टकसाल दे पहले मुखी बाबादीब सिंग जी ते दूजे बने शहीद पाई मनी सिंग जी बने और ओथों ये संप्रदा फिर अगे चल दी चल दी जी में बाबादीब सिंग जी तो अगे जिनादा ये स्थान है शहीद बाबा गुरवक सिंग जी जे स्थान ते आप संकत दर्शिन दिदारे कर रहे हैं और जित्वे विचार पावन रिकॉर्ड भी हो रही है इस अस्थान एउना दी यादे विच शहीद बाबा गुर्बग सिंग जी दा स्थान है जिना दी अबदालीनियां फोजां देनाली लड़ देयां शहादत हुई साचखंड शेरी हर्मंद कि में टिक साल दे समू ग्याननी विद्वान संत जन महापरुख जान ए उसे तरहीं संप्रदाई टंग ना पढ़ी प्रकार बजुर्गां को एस चीज नो ग्रैन कर दे ते बच्चयां चगे दिन देहन गांदी गांए इदना चल रही है